दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको आधार कार्ड, पैन कार्ड के बेस पर True Balance नाम की इस ऐप से एक लाख रुपए तक का instant loan kaise लेते हैं, कंप्लीट प्रोसेस दिखाने वाला हूँ। सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हो, आपके सामने है और यहाँ पर आपको दो कैटेगरी देखने को मिलती हैं। देखिए, सबसे पहले अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो, अगर सिर्फ और सिर्फ आप आधार कार्ड और पैन कार्ड लगाकर केवाईसी कंप्लीट कर लेते हो तो आपके सामने दोस्तों नीचे वाला जो ऑप्शन है, जहां पर आपको एक हज़ार से लेकर पंद्रह हज़ार रुपये तक का इंस्टेंटली loan मिल जाता है, यानी कि पंद्रह हज़ार रुपये तक की क्रेडिट लिमिट मिल जाती है। तो यहाँ पर आप आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेस पर दोस्तों आसानी से पंद्रह हज़ार रुपये तक का loan ले सकते हैं। पर कई बार ऐसा होता है कि हमारी जो ज़रूरत है वो ज़्यादा होती है, यानी कि हमें जो है कम से कम पाँच हज़ार रुपये और मैक्सिमम पचास हज़ार, साठ हज़ार या एक लाख रुपये तक की लिमिट चाहिए। तो आपको दोस्तों ऊपर वाला जो ऑप्शन है, जहां पर आपको देखने को मिलेगा कैश loan, यहां पर आपको पाँच हज़ार से लेकर एक लाख रुपये का इंस्टेंट loan मिलता है। तो यहाँ पर दो ऑप्शन है, यानी कि सिर्फ अगर केवाईसी कर रहे हैं तो आपको पंद्रह हज़ार तक का loan मिलेगा और केवाईसी के साथ साथ अगर कुछ और ज़रूरी जानकारी आप देते हैं तो आपको पाँच हज़ार से लेकर एक लाख रुपये तक की जो लिमिट है दोस्तों वो मिल जाएगी। उसके बाद दोस्तों आप आसानी से यहाँ पर loan ले सकते हैं। चलिए दोस्तों यहाँ पर मैं आपको अप्लाई करके दिखाता हूँ। यहाँ पर आपके सामने है अप्लाई नाउ, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप अप्लाई नाउ पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। अभी देखिए यहाँ पर कितनी लिमिट है, अभी बताया कि हम जो है यहाँ पर एक लाख रुपए तक का loan ले सकते हैं। आपके सामने है, एक के पीछे मैं एक दो तीन चार पाँच जीरो लगाता हूँ। जैसे ही मैंने यहाँ पर दोस्तों पाँच जीरो लगाए तो आप यहाँ पर देख सकते हैं पूरी डिटेल आ चुकी है कि एक लाख रुपए तक आपको मिल जाएंगी, जिसका ब्याज 2.4% पर मंथ रहेगा। यहाँ पर आप देखेंगे आप जो है यहाँ पर कम से कम तीन महीने और मैक्सिमम छः महीने के लिए loan ले सकते हैं। अगर तीन महीने के लिए loan लेते हैं तो अड़तीस हज़ार रुपये की जो है पर मंथ आपको इंस्टॉलमेंट देनी पड़ेगी और छः महीने के लिए लेते हैं तो बीस हज़ार पर मंथ की आपको जो है इंस्टॉलमेंट देनी पड़ेगी। यहाँ पर दोस्तों चलिए हम जो है एक लाख रुपये जो है पूरे डालते हैं और नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं। जैसे ही हम नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने दोस्तों कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आता है और यहाँ पर अभी आप देखेंगे दोस्तों आपके सामने जो है कुछ इस तरीके से डिटेल आती है। अभी यहाँ पर मैं आपको बता दूं, loan का पर्पस आपसे पूछेंगे तो यहाँ पर आप personal loan या इमरजेंसी में loan किस लिए ले रहे हैं वो यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है। मैरिटल स्टेटस यानी कि आपकी शादी हुई है नहीं हुई है वो यहाँ पर टाइप करेंगे। एजुकेशन कितने पढ़े लिखे हैं वो यहाँ पर टाइप करेंगे। हाउसिंग टाइप यानी कि आपका अपना घर है या रेंट पर है वो आप यहाँ पर टाइप करेंगे। क्लिक करके दोस्तों आप जो है यहाँ पर इस तरीके से करेंगे। इसके साथ साथ ऑक्यूपेशन है, आप क्या करते हैं तो देखिए यहाँ पर तीन अच्छा, तीन चार ऑप्शन है, सैलरीड है, सेल्फ एम्प्लॉय है, तो अलग अलग ऑप्शन देखने को मिलेंगे। यहाँ पर आप टिक करेंगे। उसके नीचे आएंगे आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा कि एम्प्लॉयमेंट टाइप क्या है, आपकी जो है रेगुलर इनकम है या रेगुलर इनकम नहीं है, यहाँ पर आप जो है सिलेक्ट करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर हम सैलरीड हैं, इसके साथ साथ हमारी जो इनकम है वो रेगुलर आती है। और नीचे है दोस्तों वर्क एक्सपीरियंस, आप जो है यहाँ पर देखने को मिलेगा एम्प्लॉयमेंट टाइप में यहाँ पर आएंगे, रेगुलर इनकम है और इसके साथ साथ नीचे आएंगे तो यहाँ पर है कि आपको वर्क एक्सपीरियंस कितना है, मैंने तीन से लेकर पाँच साल डाल दिया। मैं क्या करता हूँ आपको पता है यूट्यूब क्रिएटर हूँ, इसके साथ साथ फील्ड मेरी आईटी की है, जॉब मेरी सेल्स एंड मार्केटिंग है, मंथली इनकम की बात करेंगे पचास हज़ार रुपये है। और यहाँ पर आप जो दोस्तों नीचे आएंगे थोड़ा सा और आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा पे डे, आप किस दिन जो है आपको सैलरी वगैरह मिलती है वो यहाँ पर आप सिलेक्ट करेंगे। आपको अपने बैंक अकाउंट की डिटेल यहाँ पर देनी है जो कि आप देखेंगे, और यहाँ पर आपको loan का एक्सपीरियंस बताना है और इसके साथ साथ आपको एक ईमेल आईडी देनी है। यहाँ पर जो है पूरी डिटेल को भरने के बाद देखिए मैं यहाँ पर यस एंड I confirm पे क्लिक करूंगा। जैसे ही मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ दोस्तों तो मैं नेक्स्ट पेज पर चला जाता हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे जो भी मेरे लिए loan होगा दोस्तों वो अभी मेरे सामने यहाँ पर आ जाएगा। तो यहाँ पर जो भी मिलना होगा मैक्सिमम लिमिट एक लाख रुपए की है, एक लाख रुपए की मिलेगी या उससे कम मिलेगी, जो भी लिमिट है वो अभी जो है हमारी आपके सामने यहाँ पर देखने को मिलेगी। यहाँ पर है notify me when it approved. अगर आपको लगता है कि यहाँ पर एक दो मिनट ले रहा है तो आप दोस्तों नीचे वाले ऑप्शन पर जो कि यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा इस पर क्लिक कर देंगे। और क्लिक करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे जो कैश loan वाला ऑप्शन है यहाँ पर इन प्रोग्रेस बताया जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर है कि वेटिंग अप्रूवल, मतलब थोड़ा सा हमें इंतजार करना है। तो चलिए हम जो है यहाँ पर थोड़ा इंतजार करते हैं। अभी आप यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों, अभी मेरे को जो इस ऐप से लिमिट मिली है वो बहुत ही शानदार मिली है। यानी कि मैंने आपको बताया था कि कम से कम पाँच हज़ार रुपये और मैक्सिमम जो आपको लिमिट मिल सकती है वो एक लाख रुपए तक की मिल सकती है। तो ऐसे में दोस्तों जो मेरे को यहाँ पर लिमिट मिली है वो पूरे अड़तालीस हजार रुपए की मिली है, समझ रहे हो, अड़तालीस हजार रुपए की लिमिट है। यानी कि मैं चाहूँ तो अड़तालीस हजार रुपए का loan यहाँ पर ले सकता हूँ। और यहाँ पर पूरी डिटेल है। अभी चलिए दोस्तों यहाँ पर हम पूरी डिटेल देखेंगे। सी डिटेल पर मैं क्लिक करूंगा और सी डिटेल पर क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर आपके सामने है congratulation your loan has been, यहाँ पर देखिए देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर क्या बताया गया है दोस्तों कि यहाँ पर जो है हम इस loan को ऊपर आप देखेंगे तो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा कि अगर हम अड़तालीस हजार रुपये का loan लेते हैं तो हमें चुकाना पड़ेगा चौवन हजार चार सौ इक्कीस रुपये। अगर हम यहाँ पर छः महीने के लिए लेते हैं, छः महीने के लिए लेते हैं तो हमें जो है यहाँ पर प्रोसेसिंग चार्ज बताया गया है कि छः हज़ार चार सौ इक्कीस रुपये पड़ेगा। ऊपर पूरी की पूरी डिटेल है, यानी कि फीस एंड चार्ज पड़ेगा, ठीक है। और जो इंटरेस्ट रहेगा वो आपको नीचे देखने को मिल जाएगा। अभी देखिए यहाँ पर क्या है दोस्तों कि आप इस लिमिट को कम भी कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर आपको जैसे कि अड़तालीस हज़ार रुपये है तो मैं चाहूँ दोस्तों तो यहाँ पर इस लिमिट को कम कर सकता हूँ। कितना कम कर सकता हूँ देखिए, कम से कम मैं इस लिमिट को दोस्तों नीचे लेकर आऊँगा। देखिए माइनस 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 माइनस, मैंने यहाँ पर दोस्तों मिनिमम जो ये लिमिट है वो घटाकर यहाँ पर कर दिया दोस्तों पाँच हज़ार रुपये। अब ये पाँच हज़ार रुपये क्यों? देखिए यहाँ पर दोस्तों अगर मैं पाँच हज़ार रुपये का loan लेता हूँ तो मेरे को रीपेमेंट जो करना पड़ेगा वो पाँच हज़ार छः सौ अड़सठ रुपये करना पड़ेगा। यानी कि छः सौ अड़सठ रुपये दोस्तों मेरे को जो है यहाँ पर इसका जो है चार्ज इंटरेस्ट वगैरह वो देना पड़ेगा। अब देखिए मैं यहाँ पर अड़तालीस हज़ार रुपये का loan लूँ या पाँच हज़ार रुपये का loan लूँ दोस्तों, आपको पता है सिम जो प्रोसेस है वो सेम ही होने वाला है, प्रोसेस से कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, ठीक है। हम मैं यहाँ पर पाँच से लेकर अड़तालीस हज़ार रुपये तक का loan ले सकता हूँ, पर मेरे को loan की आवश्यकता नहीं है, पर ये loan मैं सिर्फ इसलिए ले रहा हूं ताकि मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बता सकूं। और यहां पर दोस्तों कंप्लीट प्रोसेस दिखाने का मतलब यही है कि अगर आप यहां पर आते हैं, आधार कार्ड पैन कार्ड लगाते हैं, तो यहां पर आपको दोस्तों आसानी से loan मिलता है। चलिए दोस्तों यहां पर मैं जो हूं पाँच हज़ार रुपये ही लेकर दिखाऊंगा, क्योंकि मेरे को जो है वरना फालतू के ही यहाँ पर जो है इंटरेस्ट वगैरह और प्रोसेसिंग फीस देनी पड़ेगी। चलिए कन्फर्म एंड प्रोसीड पर क्लिक करूंगा। देखिए यहाँ पर मेरे से पूछा गया है कि proceed with these loan term, यानी कि टर्म एंड कंडीशन है, कंफर्म पर क्लिक करूंगा। उसके बाद दोस्तों आपके सामने जो है कुछ प्रोसेसिंग होगी और हम जो है नेक्स्ट पेज पर चले जाएंगे।
अभी यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों बताया गया है कि यहाँ पर एक तो आपको सेल्फी की वेरिफिकेशन है, सेल्फी देनी है। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले मैं क्या करूँगा, यहाँ पर आपको बताया गया है कि डू नॉट वियर मास्क, यानी कि एक तो मास्क नहीं होना चाहिए, डू नॉट वियर सनग्लासेस, आपको चश्मा नहीं पहनना है, और मेंटेन गुड लाइटिंग जो है आप जो अच्छी जो लाइट है वो आपके चेहरे पर पड़नी चाहिए, यानी कि आपकी जो फोटो वो साफ आनी चाहिए। यहाँ पर I agree पर क्लिक करूंगा और टेक अ सेल्फी पर क्लिक करूंगा। यहाँ पर वाइल यूजिंग दिस पर क्लिक करूंगा। अब देखिए मैं यहाँ पर एक सेल्फी लेता हूँ दोस्तों, और यहाँ पर जो है अभी देखेंगे दोस्तों मैंने सेल्फी ली है और यहाँ पर फिर से जो हमारी एप्लीकेशन है वो इन प्रोग्रेस में चली गई है। तो फिर से हमें जो है थोड़ा सा यहाँ पर वेट करना है। अभी आप देखेंगे दोस्तों आपके सामने है और यहाँ पर पूरी डिटेल आ चुकी है। यहाँ पर है congratulation your loan has been approved. यहाँ पर सी डिटेल पर दोस्तों मैं क्लिक करूंगा और सी डिटेल पर क्लिक करने के बाद आप मेरे सामने जो है कुछ इस तरीके से जो है पूरी डिटेल आ गई। और यहाँ पर बताया गया है दोस्तों कि पाँच हज़ार रुपये जो है ये एक हज़ार अट्ठावन रुपये की जो है हर महीने मेरी किस्त कटेगी और लास्ट में बारह सौ अड़तालीस रुपये की कटेगी। तो यहाँ पर अगर मेरे को ये लेना है दोस्तों तो यहाँ पर मैं लूंगा। देखिए आप पाँच हज़ार पर क्लिक करूंगा, यहाँ पर पूरी डिटेल देख सकता हूँ। यहाँ पर बाय चेकिंग पर क्लिक करके मैं एक्सेप्ट दिस ऑफर पर क्लिक करूंगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है हमारी बैंक अकाउंट की डिटेल देखने को मिल जाएगी, वरना आप यहाँ पर जो है डाल सकते हैं। यहाँ पर रिसीव मनी पर क्लिक करूंगा। अब देखिए जैसे ही मैंने रिसीव मनी पर क्लिक किया दोस्तों हमारे सामने एक ऑप्शन आ चुका है कि please wait this loan will be disbursal, यानी कि ये जो पैसा है हमारे बैंक अकाउंट में भेजा जा रहा है और यहाँ पर मैसेज देखने को मिलेगा डिस्बर्जल का। तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पर जो है हम लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अभी मैं आपको दिखाऊंगा दोस्तों। अभी आप यहाँ पर देखेंगे दोस्तों एक तो True Balance नाम की इस ऐप से हमें मैसेज आया है व्हाट्सएप पर कि आपका जो लोन है वो अप्रूव कर दिया गया है। पाँच हज़ार पाँच सौ पचपन रुपये दोस्तों अप्रूव हुए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो पाँच बजकर चौंतीस मिनट है और यहाँ पर आपको सामने देखने को मिलेगा पाँच हज़ार पाँच सौ पचपन रुपये हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर किए जा रहे हैं। ठीक है, अभी आप यहाँ पर देखेंगे दोस्तों पूरी डिटेल हमारे सामने आ चुकी है कि ये जो पैसा है दोस्तों जो कि पाँच हज़ार रुपये हमने लोन के रूप में लिया है, इसको चुकाने के लिए हमें जो है छः हज़ार पाँच सौ अड़तीस रुपये देने पड़ेंगे, जिसकी जो लास्ट डेट होगी वो दस अप्रैल दो हज़ार चौबीस तक दोस्तों ये चलने वाली है। और एनबीएफसी का नाम है इनक्रेड फाइनेंस, यहाँ पर आपके सामने है। टोटल मिलाकर छह हज़ार पाँच सौ अड़तीस रुपये हमें ये चुकाने पड़ेंगे। तो इस तरीके से आप जो है घर बैठकर आसानी से अपने मोबाइल फोन से आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेस पर लोन ले सकते हैं। अभी मैंने आपको live proof दिखाया है, जहां पर हमने कोई भी इनकम प्रूफ नहीं दिया है, कोई भी एडिशनल जानकारी नहीं दी है। इस ऐप का जो लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट्स बॉक्स में प्रोवाइड करा रहा हूं। आप जो है लिंक पर क्लिक करके प्ले स्टोर पर पहुंच जाएंगे। इस ऐप को डाउनलोड करें, इंस्टॉल कर लें, केवाईसी कंप्लीट कर लें और उसके बाद दोस्तों आप जो है कम से कम एक हज़ार रुपये और मैक्सिमम एक लाख रुपए तक के लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।